1 मई का दिन बहुत ही खास है, इसलिए नहीं क्योंकि महीने की शुरुआत हो रही है, बल्कि इसलिए क्योंकि देवगुरु बृहस्पति 12 सालों के बाद अपने मित्र ग्रह मंगल की राशि को छोड़कर दैत्य गुरु शुक्र की राशि वृषभ में जाने वाले हैं। गुरु का ये जो गोचर है वो ये वैशाख कृष्ण पक्ष अष्टमी तिथि यानी वैशाख महीने के कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि यानी 1 मई को हो रहा है और ये 14 मई 2025 तक वृषभ राशि में मौजूद रहेंगे। गुरु को विवाह, धन और देखा जाए तो करियर का कारक भी माना जाता है। गुरु जिसका बलवान है समझो सब कुछ उसके पास है। बृहस्पति का वृषभ राशि में गोचर अगर समय की बात करूं तो 1 मई को दोपहर 2:29 पर होने जा रहा है। अब किन किन राशि वालों के लिए ये गोचर जो है सही नहीं है और किन किन को सावधानी बरतनी है, किन किन के लिए बहुत अच्छा है और क्या उपाय करने हैं, सारी जानकारियां दूंगी। तो सबसे पहले बात करते हैं उनकी जिनके लिए गोचर जो है बहुत ही शुभ रहेगा। तो वृषभ, कर्क, सिंह, कन्या, वृश्चिक, मकर और मीन, इन राशियों के लिए गोचर बहुत अच्छा रहेगा। आपके जो भी रुके हुए काम थे वो काम फिर से शुरू हो जाएंगे, उन काम में सफलता मिलेगी। फैमिली लाइफ में प्रॉब्लम चल रही थी पार्टनर के साथ, परिवार के साथ, तो उन प्रॉब्लम्स का समाधान मिलेगा। हेल्थ में कोई दिक्कत आ रही थी तो स्वास्थ्य बदलेगा। मतलब हर तरीके से गोचर आपके लिए शुभ रहेगा ये राशि वाले जो है। अब किन राशि वालों के लिए अच्छा नहीं है, ध्यान से सुनिएगा। मेष, मिथुन, तुला, धनु और कुंभ, इन राशि वालों को गुरु के इस गोचर से सावधान रहना होगा। बहुत ही संभल कर बोलना होगा आपको। कोई डिसीजन, बड़ा डिसीजन, चाहे वो पैसे से जुड़ा हुआ हो या लाइफ से जुड़ा हुआ हो, मत लीजिएगा, क्योंकि आपकी डिसीजन मेकिंग जो है वो खराब हो जाएगी। पैसे के मामले में बहुत ही सावधानी बरतने की जरूरत है। ये जो राशियों के बारे में मैंने बताया किनको सावधानी रखनी है और किनको जो है किनके लिए अच्छा है, तो जिनके लिए अच्छा है उनको तो सारी चीजें जो है उनके लिए गुरु उनके फेवर में है, सारी चीजें होते जाएंगे। और जिनको थोड़ी प्रॉब्लम देने वाली है उनको थोड़ा सावधान रहना है। कोई भी डिसीजन सोच समझ कर लीजिएगा। बाकी कोशिश करनी है संभल कर बोलने की, क्योंकि क्या होता है ना, जब बुरा समय आता है तो चीजें बुरी होने लग जाती हैं, तो आपको संभलना होगा। लेकिन परेशान ज्यादा होने की जरूरत नहीं है। जिनके लिए अच्छा है कुछ उपाय बताती हूँ जिससे कि ये और अच्छा होगा, और जिनके लिए बुरा है इस उपाय को करने से वो भी आपके लिए अच्छा होगा। समय परेशानियों से लड़ने की ताकत मिलेगी। बहुत ही सिंपल रेमेडीज बताऊंगी गुरु से जुड़ा हुआ। करना क्या है आपको, पहले तो कोशिश करें कि आप हर थर्सडे जो है अपने पानी में, नहाने के पानी में हल्दी जरूर मिलाइए। इसके अलावा हल्दी का टीका लगा सकते हैं। पीले रंग की चीज अपने आसपास जरूर रखिए, जैसे कि मैंने पीला पहना हुआ है। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, आप अपने गुरु का, अपने बड़ों का आशीर्वाद लिया करें और गुरु के बीज मंत्र ओम ग्राम ग्रीम ग्रौम सह गुरुवे नमः, इस मंत्र का यथासंभव जाप करें। विष्णु जी की पूजा करें। ये छोटे छोटे रेमेडीज जो है ना, ये आपको जो भी प्रॉब्लम आने वाली है उससे लड़ने के लिए आपको शक्ति देंगे और आपके अच्छे समय को और भी अच्छा बनाएंगे। तो मेरी यही कामना रहेगी कि गुरु का जो 1 मई को गोचर होने वाला है ये आपके लिए बहुत ही शुभ रहे, बहुत ही अच्छा रहे और कोशिश करें कि आप सारी चीजें बहुत ही अच्छी तरीके से करें। तो मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक खुश रहें, ख्याल रखें। नमस्कार।